अब हम करेंगे यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर चेंज इन पोजिशन एंट इंटेंसिटी ऑफ अब्जोप्शन कैसे चेंज होगी और इंटेंसिटी अब्जोप्शन के बाद जैसे कोई भी आइसोलेटीड क्रोमोफोर ग्रूप ले लिया हमने जैसे सी डबल बोंड सी एद्टिपलाइन जो क्रोमोफोर है कल हमने कront man pढ था जो अब्जॉपशन होगी इन के अंदर फार के अंदर होगे जो इसली डिंहीं कर सकते हैं और जो पोजीशन अब्जोप्शन Chris Maximum की और इंटेंसिटी होगी अब्जोप्शन मैक्सिम्म पीम की वह तो हम वह उस तरह के चार इफेक्ट सपढ़ेंगे फर्स्ट एफेक्ट है बैंथो क्रोमिक सिफ्ट क्या होता है यह इसको हम रेड सिफ्ट भी बोलते हैं इसके अंदर क्या है यह सिफ्ट करता है अब जोप्शन मैक्सिमम को लोंगर वेवलेंद की साइड अब हम इस बैंथो ऐसे ऊगजोरों को जैसे जैसे ओफेक्शो सकते हैं ग्रूब प्रोंप उपर बैंजीन हुंसके आप लगाय था जो मैंने एं ज्काणल कंजूगेशन में है अब करता था इसके लोंग 280 के अंदर absorption maximum shift हुई थी longer wavelength के तरफ shift हुई थी second है by conjugation of two or more chromophoric group जैसे दो और दो से ज्यादा chromophoric group हैं उसके अंदर conjugation करके भी हम absorption maximum को longer wavelength के तरफ shift कर सकते हैं इसमें हम example देखेंगे जैसे one three butadiene one three butadiene इन के अंदर क्या है दो double bond present होते हैं और वो conjugation के अंदर होते हैं जैसे इथाइलिन इक बोंड थे इथाइलिन बोंड थे उसके अंदर one seventy nanometer transition देखी गए थी हमने यह वेवलेंस देखी थी इथाइलिन बोंड के अंदर अब दो इथाइलिन बोंड मिलके one three butadiene बनाते हैं तो उसके अंदर जो absorption maximum है वो two one seven nanometer के अंदर shift हो जाते हैं अब आगे हैं बाई using solvent of lower polarity मतलब lower polarity का solvent यूज करके अब जैसे बैंतो क्रॉमिक shift है उसको उसके अंदर क्या होगा interaction होगी solute और solvent molecule के अंदर अगर solute और solvent molecule के अंदर interaction होगी तो जो wavelength हो sort wavelength के तरफ सिफ्ट होगी इसलिए हम lower polarity का solvent यूज करते हैं ताकि कम interaction और solute और solvent molecule के अंदर और fine structure होगी उसके ओपर कोई भी effect ना हो अब हम इसके अंदर example करेंगे acetone का acetone है जो acetone के अंदर solvent हमने यूज किया H2O तो उसके अंदर 264 nanometer absorption हो कर रहा है और अगर हम hexane यूज करेंगे तो यह 279 nanometer करेंगा क्योंकि जो water है वो उसकी polarity ज्यादा hexane की compare में तो इसलिए वो hexane के अंदर ज्यादा wavelength शो करता है अब हम इस graph के थूँ देख सकते हैं जो यहां पर lambda max है वो इंक्रीज हो रहा बैं तो chromic shift इस साइड दिखाया गया है अब आगे हम करेंगे हिप्सो chromic shift हिप्सो chromic shift को हम blue shift भी कहते हैं इसके अंदर क्या है जो absorption maximum shorter wavelength की तरफ सिफ्ट होगी इसको हम कैसे अचीव कर सकते हैं फर्स्ट by removal of conjugation system first hair conjugation system को remove करके जैसे हमने example किया था वहां पर benzene के उपर NH2 group लगा दिया अब हम इसका protonation कर देंगे protonation करने के बाद यहां पर NH3 positive आ जाएगा तो इसके अंदर कोई भी loan pair नहीं होंगे electron के जो conjugation में help करें वेंजीन की तो 280 से 203 के तरफ मूव करेगी इसकी wavelength तो इसकी wavelength कम हो जाएगी अब second है by using solvent of higher polarity अगर हम higher polarity का solvent यूज करेंगे तो इसके अंदर क्या होगा जो ब्लू सिफ्ट होगी मतलब जैसे अंदर के अंदर देखा था हमने और वोटर का यूज किया था वोटर के अंदर कम वेवलेंद्स हो करेंगे और है एक्जेन के अंदर जाता तो इसी तरह अगर हम इंक्रीज करेंगे polarity तो वेवलेंद्स कम होगी अब इसके अंदर यहां पर हिप्सोख्रोमिक सिफ्ट दिखाए गई है अब आके है हाइपो ख्रोमिक से इफेक्ट हाइपो क्रॉमिक इफेक्ट के अंदर क्या है इंटेंसिटी है जो इंक्रीज होती है अब्जोप्शन मै मैक्सिमम की अब आगे हम पढ़ेंगे solvent effect solvent effect का इस ओल्वेंट का क्या effect होगा structure के उपर intensity के उपर और wavelength के उपर वह हम पढ़ेंगे फर्स्ट है effect on fine structure fine structure के उपर क्या होगा अगर solute molecule और solvent molecule एक दुसरे के साथ interact करेंगे तो absorption maximum का जो कर्व था जो lambda और absorbance के बीच कर्व था वो blur हो जाएगा और जिसके कारण वह smooth curve हमें obtain होगा और जो यह smoothing out होगी कर्व की वह ज्यादा होगी polar solvent के अंदर as compared to non polar solvent जो polar solvent है जो solute molecule के अंदर तो उसके अंदर ज्यादा smoothing out होगी non polar के compare में आगे है effect on the position intensity of absorption maximum position और intensity के उपर क्या effect होगा जब हम polarity change करेंगे तो इसके अंदर position और intensity दोनों के अंदर change होगा अब first effect on non polar compound और non polar compound के उपर क्या effect होगा जो non polar compound हो différents के अंदर koогी significant shift नहीं होगी अगए effect on polar compound polar compound के अंदर क्या होगा absorption maximum shift होगा या तो lower polarity lower wavelength कर्व कर्व या लोंगर wavelength की तरफ गर transition देखेंगा हम अगर N से पाइस्टार ट्रांजिशन होगी तो इसकंदр कोगा फोलैरीटी इंक्रीज करेंगे तो सोलवेंट Passy सट्बसोंटर सोल्वेव लेन्थ की तरफ पोलैरीटि 신 करने के कारण शेपाइन से स्टार के अंदर शोल्टर वेलान के committee कोई भी means अगर पी से 20 सार सर्ड कोई इնक्रीज करें तो यहां पे क्या होगा और स्टेवलेइस वहरों पर बोलर सेथा आगर कोई भी ग्रूप फो यहां पर फोलर हैं ःग्राउन belts ग्राउंड स्टेट ज्यादा स्टेबल है तो क्या होगा इसके अदर जो सोल्वेंट है उसके अंदर पॉलरिटी इंक्रीज होगी सोल्वेंट मौल्ड के अंदर तो अब्जोप्शन माक्सिमुम सोल्टर वेवलैंड की तरफ शिफ्ट होगा और अगर कोई भी ग्रूप एकस पीश्य क Tiere सेख लोनगर अग दूर अगे चोई सॉलॉइंट कंडे क्या ऑगी होगा हुए जप हम एकजामिदेशन करें तो दarde कोई भी मतलब रटीरेशन अब्जोर्ब ना करें जब हम solute molecule को चेक करें क्या है उसके अंदर less polarity होना चीए less polar होना होना चीए तो मतलख क्या होगि कम interaction होगी solute or solvent molecule के अंदर तो fine structure के ऊपर कोई भी वह नहीं होगी अभी हम इसके अंदर कैसा solvent ले सकते 95% इथेनोल ले सकते हैं, हैक्जेल ले सकते हैं, साइक्लो हैक्जेल ले सकते हैं, मिथेनोल ले सकते हैं, वाटर और इथर इस तरह के solvent का हम use कर सकते हैं लेकिन benzene, chloroform और tetra chloride को हम use नहीं कर सकते क्योंकि ये absorb करते हैं radiations को अब आगे हम पढ़ेंगे application of UV spectroscopy UV spectroscopy की applications क्या क्या है first is detection of conjugation हमने पता लगाया था हमने पिछे पढ़ा भी है कि हम conjugation को detect कर सकते हैं UV spectroscopy की help से carbon carbon के बीच में double bond है triple bond है single bond है उसके बारे में पता लगा सकते हैं double bond aromatic compound है या कौन से compound होनके बारे में पता लगा सकते हैं second है extent of conjugation extent of conjugation भी पता लगा सकते हैं क्योंकि जब double bond के number increase होंगे तो absorption maximum है वो सिफ्ट होगा longer wavelength की तरफ third है determination of configuration of geometrical isomer यह most important है लगबग examination में पूछा भी जाता है इसके अंदर क्या है जो ट्रांस isomer है वो ज्यादा wavelength show करता है as compared to cis isomer के compare में और इसकी molar absorber है ट्रांस की वो भी increase होते हैं क्यों होते हैं जैसे हमने एक्जांपल यह two stable ends के यहां पे यह trans है और यह cis isomer है इसके अंदर क्या है जो हमने trans का लिया है इसके अंदर क्या है इसके इनदर दोनों बल्की ग्रूप opposite side में present है इजर साइड में present है double bond के तो इसके अंदर क्या है कोई भी steric hindrance नहीं हो रही है जो ithamic double bond है वो जिसके पाइड बोर्ट होंगे मैं तैके साथ सेम प्लेन में लाई कर रहे हैं और रभ जो त इसके साथ Thank you बॉंड कंचुगेशन में नहीं हाई वेंजीन बॉंड के तो ये जूरट टेंद की तरह सिप्ट हो रहे हैं अगे डिटक्शन अफंक्शनल गरूप हम यूवी स्पेक्टरोस्कोपी की हैल्प से फंक्शनल गरूप को भीटेक्ट कर सकते हैं जैसे कोई भी फंक्शनल कर सकते हैं जैसे hydrogen bond बनेंगे प्रोटिक सोल्वेंट के अंदर जैसे alcohol water के अंदर है जो hydrogen bond बनेंगे तो हम hydrogen bond की strength compare करके जैसे lambda max और e max की strength compare करके हम उनका पता लगा सकते हैं hydrogen bond का हम लेम्डा मैक्स और लेम्डा मैक्स प्रोटिक सोल्वेंट और नॉन प्रोटिक सोल्वेंट के compare कर सकते हैं दूसरे एक साथ आगे है determination of keto enol keto enol tetomerise form है उसको भी पता लगा सकते हैं कैसे पता लगा सकते हैं इसके अंदर क्या होगा जो intensity होगी inol कि टोकी वो कम होगी as compare to enol के और जो मतलब क्या है लेम्डा मैक्स हो ज्यादा होगी as compare to inol से मतलब यह है keto form यह है inol form तो इसके अंदर क्या है lambda max ज्यादा होगी और intensity कम होगी इसके अंदर intensity कम होगी और इंटेंसिटी जादा होगी लेंडा मैस कम होगी अब आगे क्वांटिटेटिव एनलीस हम क्वांटिटेटिव एनलीसिस में भी हेल्प करते हैं जैसे हमने बियर्ड लेंबर लों में पढ़ा था एजिकल दो अबसाइलन सी अल थो हम अगर हमें किसी चीज़ की संस्क्राइशन पता लगाने अगे रहें ग्रासिक अग्मे की कंसेंडरिशन पता लगाने है तो हम क्या करेंगे विटामिन एमडा मैक्स हाफ़ावन इकवल है 325 के नैनो मेटर तो यहां पे descriptive कि वैल्यव आगे 50 50 100 यह अपसाइलन की वैल्य है अब इसकी पाथ लेंथ हमें पता है वी संटीमेटर एवन संटीमेटर पाथ लेंथ है और अबजोर्बेंथ एकवल टू 0.75 अब हम यह बैल्यू पूट करके इस फोर्मले में पता लगा सकते है कंसंट्रेशन की वैल्यू कितनी होगी c equal to 0.75a1010 यह और बातलान्थ हमें पता है 1 cm यहां से हम पता लगा सकते हैं इसकी value क्या होगी mole per liter के अंदर अब आगे purification control जो UV spectroscopy है इसका purification control में भी यूज किया जाता है dye stuff और pharmaceutical industries के अंदर यह था आज का हमारे topic कल हम discuss करेंगे woodwork pasture rule के उपर thank you so much friends please like and subscribe my channel